नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs YouTube channel. दोस्तों, इस चैनल पे आपको General Awareness के जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं सभी यहाँ पर एक एक करके डिस्कस किया जाएगा। बस आप लोगों को सपोर्ट करना है, यानी कि चैनल को सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ। और देखिए, वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर लाइक करिए और आपको इसको ज़रूर शेयर करना है। तो देखिए, आज हम पेपर जो लेकर आए हैं वो डीडीए यानी कि दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी में जूनियर इंजीनियर का पेपर हुआ था सिविल का। तो सिविल का कब हुआ था? तो 23 अप्रैल 2018 को सेकंड शिफ्ट में, यानी कि साढ़े बारह से ढाई बजे के बीच में। तो इस पेपर को डिस्कस करेंगे General Awareness के सेक्शंस को। और देखिए, पीडीएफ मिल जाती है हमारे जो टेलीग्राम चैनल है gkaffairs25 के नाम से, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और देखिए, आपके पास कोई भी क्वेश्चन पेपर है, कोई भी एग्जाम का जिसमें General Awareness है, तो आपको इस जो है जीमेल पे ज़रूर भेजना है, gkaffairs25@gmail.com, इस जीमेल पे ज़रूर भेजिए, उस पेपर को यहाँ पर डिस्कस ज़रूर किया जाएगा। तो देखिए, क्वेश्चन है कि which Indian state is the largest by area, यानी कि भारत में पूछा जा रहा है कि सबसे बड़ा राज्य कौन सा है। तो राजस्थान सबसे सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा इसमें कन्फ्यूजन है कि स्मॉलेस्ट जो है स्टेट कौन सा है, स्मॉलेस्ट जो है आपको कौन सा है, तो स्मॉलेस्ट है आपको गोवा। तो गोवा जो है इसका करेक्ट आंसर होगा अगर स्मॉलेस्ट पूछा है। लेकिन अगर पॉपुलेशन के हिसाब से पूछा है कि सबसे कम पॉपुलेशन किस राज्य में है, तो सिक्किम इसका करेक्ट आंसर होगा। सिक्किम जो है करेक्ट आंसर होगा। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि राजस्थान एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा राज्य है भारत का, सबसे छोटा है गोवा, लेकिन पॉपुलेशन के हिसाब से सबसे छोटा राज्य सिक्किम है और सबसे बड़ा राज्य है पॉपुलेशन के हिसाब से उत्तर प्रदेश। तो इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए, क्वेश्चन है कि what is the chemical substances secreted by the endocrine gland, यानी कि अंतःस्रावी जो ग्रंथियां होती है तो उसमें जो है कौन सा जो है केमिकल सब्सटेंस निकलती है, सेक्रेट होती है, तो हार्मोन इसका करेक्ट आंसर होगा, हार्मोन निकलती है। तो इसको ध्यान रखिएगा कि इंडोक्राइन जो ग्लैंड यानी कि अंतःस्रावी ग्रंथियां होती है उससे निकलती है एक केमिकल सब्सटेंसेस जिसका नाम है हार्मोन। अब देखिए, क्वेश्चन है कि with which country did India recently sign two M O U, यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया था, one on the capacity building for the civil servant and another on centre of excellence in I T. तो देखिए, नामीबिया से साइन किया गया था। एक करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है तो इसको इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि करंट अफेयर्स आपको नए नए पढ़ने होते हैं। अब देखिए, क्वेश्चन है कि what was the mantra suggested by the prime minister Narendra Modi to improve India's tax administration. तो देखिए, एक करंट अफेयर्स का ही क्वेश्चन था, लेकिन इसको अभी भी पूछा जा सकता है क्योंकि जो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन है इसमें रिफॉर्म करने की बात की गई थी, इसमें इम्प्रूवमेंट की बात की गई थी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। देखिए, रैपिड एक मंत्र दी गई थी, तो इसको ध्यान रखना है। तो रैपिड का फुल फॉर्म है R for revenue, A for access accountability, P for probity, I for information and D for digitizations. तो it, it will help people to respect the rule of the law as well as the fear of the long arm of the law for those who evade taxes. तो रैपिड का देखिए ये फुल फॉर्म कई एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इसको ध्यान रखना है।
आपको जो क्वेश्चन करवाऊंगा तो आप देखिएगा कितना रिपीट क्वेश्चन होता है, तो आपको इसी से जो है तैयार करना है। तो देखिए रैपिड एक बार और बताता हूँ, R for revenue, A for accountability, P for probity, I for information and D for digitization, यानी कि रैपिड मंत्र दिया गया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा ताकि जो है टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन जो है इम्प्रूव हो इंडिया में। क्वेश्चन है कि as per international kabaddi federation, देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा हो सकता है ना दिखे, लेकिन मैं पढ़ के आपको बताता हूँ कि as per international kabaddi federation how many reserve player can a team substitute during time out और इंटरवल। तो ड्यूरिंग टाइम आउट और इंटरवल के दौरान इंटरनेशनल कबड्डी फेडरेशंस के द्वारा जो मान्यता प्राप्त है कितने रिजर्व प्लेयर को सब्स्टिट्यूट किया जा सकता है, तो पाँच इसका करेक्ट आंसर होगा, पाँच प्लेयर को सब्स्टिट्यूट किया जा सकता है। तो देखिए इंटरनेशनल कबड्डी फेडरेशन है एक इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी है कबड्डी का, जिसमें इकतीस मेंबर हैं, इसको ध्यान रखना है। और इसको फॉर्म किया गया था दो हज़ार चार में और इसके फाउंडर और करंट प्रेसिडेंट है आशीष पचौरी, जो कि इंडिया से हैं। आशीष पचौरी अभी इसके फाउंडर और करंट प्रेसिडेंट है, यानी कि अभी करंट में भी पूछा जा सकता है कि इंटरनेशनल कबड्डी फेडरेशन के प्रेसिडेंट अभी कौन है, तो आशीष पचौरी हैं, जो कि इंडिया से बिलोंग करते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि what are the gravitational, electromagnetic, strong nuclear and the weak nuclear collectively and the commonly refer, यानी कि ये क्या है, तो ये फोर फंडामेंटल फोर्स हैं, यानी कि फोर फंडामेंटल फोर्स का नाम आपसे पूछा जाए तो gravitational force, electromagnetic force, strong nuclear force and the weak nuclear force are collectively known as the four fundamental forces. तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि who is consider the first guru of the Sikh, यानी कि सिख धर्म के संस्थापक पूछा जाता है। तो देखिए सिख धर्म के दस गुरु हुए हैं, तो इसको और एक जो है गुरुमुखी है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो दस जो है आपको ह्यूमन के फॉर्म में गुरु हैं, तो दस में से पहला गुरु है गुरु नानक, जिन्होंने जो है सिख धर्म की नींव रखी है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है गुरु नानक। और लास्ट दसवें नंबर के हैं गुरु गोविंद सिंह, तो गुरु गोविंद सिंह दसवें नंबर के गुरु हैं, जबकि गुरु नानक जो है पहले गुरु हैं सिख धर्म के। अब देखिए क्वेश्चन है कि what is the ionic compound that result from the neutralization reactions of an acid and a base called. तो देखिए एसिड और बेस की जो रिएक्शंस होते हैं तो एक जो है सबस्टांसेस यानी कि आयोनिक कंपाउंड जो है फॉर्म होती है, तो साल्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। Salt is the correct answer for this question. अब देखिए क्वेश्चन है कि which viceroy was elected as the governor general of India after the partition of India and the Pakistan. तो देखिए 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ तब जाकर जो पूछा जा रहा है कि उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड माउंटबेटन थे, यानी कि स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन, और अंतिम जो है कह सकते हैं कि गवर्नर जनरल थे, यानी कि वाइसराय उस समय बोला जाता था। तो ध्यान रखना है कि वाइसराय थे लॉर्ड माउंटबेटन। और अगर अंतिम पूछा जाए तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी थे, जो कि अंतिम थे, जो कि और पहले और अंतिम भारतीय भी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी थे। लेकिन जब भारत जो आज़ाद हुआ और पार्टीशन हुआ इंडिया और पाकिस्तान के रूप में, तो लॉर्ड माउंटबेटन थे उस समय के वाइसराय। तो आंसर एक करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि who appoint the attorney general of India. Attorney general of India यानी कि भारत के महान्यायवादी, भारत के महान्यायवादी का अपॉइंटमेंट कौन करते हैं? तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो देखिए अटॉर्नी जनरल जो होते हैं इंडियन गवर्नमेंट का चीफ लीगल एडवाइजर होते हैं, चीफ लीगल एडवाइजर हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा, चीफ लीगल एडवाइजर हैं और एक प्रिंसिपल एडवोकेट हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। और देखिए ये आपको संवैधानिक पोस्ट है तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इनको अपॉइंट करते हैं, लेकिन एक आर्टिकल में जिक्र किया गया है, आर्टिकल छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स का वन जो है उसमें बात कही गई है कि भारत का एक अटॉर्नी जनरल होना चाहिए और ये तब तक काम करते हैं जब तक प्रेसिडेंट का प्लीजर आता है, तो इसको ध्यान रखिएगा। और अपॉइंटमेंट किनको करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया? जो क्वालिफाई करते हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जज के बराबर इनके पास जो है क्वालिफिकेशंस होना चाहिए, तभी जो है इनको अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के रूप में अपॉइंटमेंट मिलती है by the president of India. और प्रेसिडेंट के प्लेजर तक काम करते हैं और एक संवैधानिक पोस्ट है जो कि भारत के जो है यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के चीफ लीगल एडवाइज़र हैं और प्रिंसिपल एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में भारत को रिप्रेजेंट करने के लिए। और भारतीय संविधान के छिहत्तर एक आर्टिकल में इसका उल्लेख किया गया है। और देखिए अगर हम अभी बात कर लेते हैं कि अभी जो है कौन है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, तो तेरहवें नंबर के यानी कि थर्टींथ नंबर के हैं के के वेणुगोपाल। के के वेणुगोपाल वह जो है तेरहवें नंबर के अटॉर्नी जनरल हैं, जबकि फर्स्ट जो है अटॉर्नी जनरल जो है कौन थे तो M C Setalvad. M C Setalvad was the first जो है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। तो इसको याद रखना है, तो सब कुछ मैंने बता दिया है। तो देखिए इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ, जितने भी क्वेश्चन थे सब कुछ मैंने डिस्कस कर लिया है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को देखिए शेयर भी करिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही।